नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं श्री चित्रकूट महिमा बाय डॉक्टर श्री राम किंकर जी महाराज, चतुर्थ प्रवचन, श्री राम शरणम मम। गोस्वामी जी की चित्रकूट के प्रति बड़ी विलक्षण भावना है और उन्होंने इसे अनेक रूप दिए। श्री सीता एवं लक्ष्मण जी सहित भगवान राम जब चित्रकूट में निवास करते हैं तो प्रतिक्षण वे वही कार्य करते हैं जिससे उनकी प्रिया श्री सीता जी को प्रसन्नता हो और भाई लक्ष्मण को आनंद की अनुभूति हो। लक्ष्मण जी भी उन दोनों की सेवा उसी तरह से करते हैं जैसे कोई अविवेकी व्यक्ति शरीर की करता है। भगवान राम तथा श्री सीता जी लक्ष्मण जी को इतने प्यार से रखते हैं कि जैसे नेत्र पलकों के बीच गोलक हों। उस प्रकार विलक्षण आनंद और रसमय वातावरण चित्रकूट का है। गीतावली रामायण में गोस्वामी जी प्रभु के निवास के समय चित्रकूट की महिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं, क्यों कहूँ चित्रकूट गिरी संपत्ति महिमा मोद मनोहरताई। मैं चित्रकूट की महिमा, संपत्ति, आनंद और मनोहरता का क्या वर्णन करूँ, क्योंकि तुलसी जहाँ बसी लखन राम सिय, आनंद अवधि अवध बिसराई। वहां रहते हुए प्रभु आनंद की महान सीमा जो अयोध्या थी उसे भी भूल गए। किंतु उन्होंने रामचरितमानस में इससे कुछ भिन्न बात कही और इस अंतर के पीछे उनका कुछ विशेष उद्देश्य है। गोस्वामी जी कहते हैं कि चित्रकूट निवास के समय श्री लक्ष्मण जी को एक क्षण के लिए भी किसी और की स्मृति आती ही नहीं। छिन छिन लखिसिय राम पद, जानी आप पर नेह, करत न सपने हूँ लखन चित, बंधु मातु पितु गेह। और श्री किशोरी जी की क्या स्थिति है, तो उन्होंने कहा कि राम संग सिय रहति सुखारी, प्रिय परिजन ग्रह सुरति बिसारी। जब गोस्वामी जी से पूछा गया कि प्रभु सबको भूल गए क्या, उन्होंने कहा नहीं, इन आनंद के क्षणों में भी प्रभु को एक स्मृति बार बार आती है, और वह किसकी स्मृति है? तो कहा कि जब जब राम अवध सुधि करही, तब तब बारि बिलोचन भरही, भरत स्नेह सील सेवकाई। प्रभु को चित्रकूट की इस वनस्थिति वनस्थली में रहते हुए भी जब श्री भरत की याद आती है तब वे दुखी हो जाते हैं। कृपा सिंधु प्रभु हो ही दुखारी। भरत के प्रेमशील सेवा और त्याग की याद आने पर प्रभु की आंखों में आंसू आ जाते हैं और तब लखी सिय लखन बिकल होई जाही। प्रभु को भले ही अयोध्या या मिथिला की स्मृति न आए, पर श्री भरत की स्मृति उन सबको व्याकुल बना देती है। तब प्रभु कोई और कथा प्रसंग छेड़ देते हैं। वे सोचते हैं कि मैं इन दोनों को क्यों दुखी बनवाऊं।
श्री गोस्वामी जी कहते हैं कि प्रभु लगे कहन कछु कथा पुनीता, सुनी सुख लहही लखन अरु सीता। अयोध्या महान नगर है तथा चित्रकूट वन प्रदेश है। पूर्व में नगर और वन के बारे में बातें कही गई थी। नगर मानो मर्यादा का प्रतीक, उसमें घर हैं, दीवाल हैं, द्वार और दरवाजे हैं। सीधा सा तात्पर्य है कि मर्यादा के द्वारा ही समाज एवं सामाजिक जीवन सुरक्षित रहता है। किंतु वन में मर्यादा का यह स्वरूप न होकर मानो यह शुद्ध स्नेह का प्रतीक है। गोस्वामी जी शब्द भी यही कहते हैं, तुलसी सुभग स्नेह वन। प्रभु का पहला निवास मर्यादा की भूमि अयोध्या में है। वहाँ प्रभु के चरित्र में पग पग पर इसका दर्शन भी होता है और वहाँ प्रभु नई मर्यादाओं की स्थापना भी करते हैं। इसके साथ ही अयोध्या में एक अद्भुत बात आती है। वैसे अपने सत्य की रक्षा करने के लिए कष्ट सहने वाले महापुरुष तो अनेक हुए, पर दूसरे की सत्य रक्षा के लिए कष्ट उठाने की भूमिका का निर्वाह प्रभु श्री राम करते हैं। पिताजी ने कोई वाक्य कहा और उसे पूरा करने के लिए वे कष्ट उठावें, यह एक विशिष्ट बात है। एक बात और भी है कि भले ही पिताश्री एक बार सत्य से विचलित होना चाहें, पर फिर भी रामभद्र पिता के उस सत्य की रक्षा करते हैं। वर्णन आता है कि जब भगवान राम वन जाने लगे तो महाराज श्री दशरथ ने सुमंत जी से कहा कि आप रथ लेकर राम के साथ जाएं और चार दिन वन में भ्रमण कराकर उन्हें वापस लौटा कर ले आएं। इससे सत्य की रक्षा हो जावेगी। किंतु जब सुमंत जी ने महाराज श्री का यह प्रस्ताव रखा तो प्रभु ने उसे अस्वीकार कर दिया। तो प्रभु ने उसे अस्वीकार कर दिया। प्रभु का कहना था कि पिताजी अपने पूर्व आदेश में जो संशोधन कर रहे हैं उसके पीछे उनकी मेरे प्रति ममता काम कर रही है और इसके द्वारा उन्हें बड़ी अपकीर्ति मिलेगी। लोग कहेंगे कि महाराज श्री दशरथ के ममत्व के फेर में पढ़कर मर्यादा का तिरस्कार कर दिया। प्रभु सुमंत जी को इस प्रकार समझाकर वन में प्रस्थान करते हैं। भगवान श्री राम मर्यादा के नगर से निकलकर प्रेम के वन में प्रवेश करते हैं। निषाद राज केवट इस वन में मार्गदर्शक के रूप में श्री भरत को प्रभु के आश्रम तक लेकर गए। सुमंत मानो अयोध्या के मर्यादा के प्रतिनिधि के रूप में आए और श्री भरत ने जिसे मार्गदर्शक बनाया वे निषाद राज प्रेम वन के प्रतिनिधि हैं। जहाँ से सुमंत लौटे वहाँ से आगे केवट ने प्रभु का भी मार्गदर्शन किया। मानो यह स्थल जहाँ से सुमंत लौटते हैं और केवट मिलते हैं, मर्यादा तथा प्रेम का संधि स्थल है। प्रेम की तीन विधा हैं, विषयी का स्नेह, साधक का स्नेह तथा सिद्ध का स्नेह। पर एक चौथे प्रकार के स्नेह की भी मानस में चर्चा की गई है। अब जरा इनको अलग अलग समझने की चेष्टा करें।
जिन्हें रस, रूप, गंध, स्पर्श आदि में रुचि है तथा जो इनमें ही सुख का अनुभव करते हैं, वे विषयी हैं। यदि कहीं से भगवान के रूप का वर्णन सुनने को मिल गया कि प्रभु बड़े सुंदर हैं, उनकी वाणी बड़ी मधुर है तो विषयी के मन में भी प्रभु सौंदर्य के प्रति प्रेम हो सकता है और वह इस स्नेह के द्वारा प्रभु को प्राप्त करके धन्य हो सकता है। ऐसी गोस्वामी जी की मान्यता है। साधक वह है जो भगवान की महिमा जान सुनकर उन्हें पाने की तीव्र लालसा लेकर विषयों से ऊपर उठकर भगवान से स्नेह करने की चेष्टा कर रहा है। साधना के द्वारा जिसने यह स्थिति प्राप्त कर ली है, जहाँ प्रभु के स्नेह को छोड़कर और कुछ शेष नहीं है, वह सिद्ध का स्नेह है। गोस्वामी जी कहते हैं कि वे तीनों ही वंदनीय हैं। विषय साधक सिद्ध सयाने, त्रिविध जीव जग बेद बखाने, राम स्नेह सरस मन जासु, साधु सभा बड़ आदर तासु। पर चौथा एक और स्नेह है, जिसका संकेत चित्रकूट के वन में निषाद राज और श्री भरत में किया गया। जिस समय निषाद राज ने यह सुना कि श्री राम को बन दिया गया तो उनमें प्रभु से मिलने की तीव्र लालसा जागृत हुई। अब प्रश्न यह है कि वे विषयी हैं या साधक के सिद्ध? और इसका उत्तर है कि वे इन तीनों में से नहीं हैं। अपितु इनके लिए तो गोस्वामी जी ने एक नए शब्द का प्रयोग किया, सहज स्नेह। सहज स्नेह का अर्थ है कि जैसे मछली का जल के प्रति जो प्रेम है, वह जल के महात्म्य, ज्ञान या मछली की किसी साधना का परिणाम न होकर उसका सहज स्नेह है। या जैसे चंद्रमा के प्रति चकोर का अथवा स्वाति नक्षत्र के प्रति जो चातक का स्नेह है, वह भी सहज स्नेह है। जब जरा विचार कीजिए कि जिन निषाद राज को मार्गदर्शक बनाकर श्री भरत भगवान राम तक पहुँचे, उनका स्नेह क्या? वह किस श्रेणी का स्नेह है? और यह बड़ी ऊँची बात है। यदि कोई ऊँचे पद पर आसीन हो, सत्ता के सिंहासन पर बैठा हुआ हो तो उसके स्वागत के लिए भीड़ एकत्रित हो ही जाती है। पर जब किसी का पद छिन जाए, सिंहासन छिन जाए, तब उसकी दशा कैसी हो जाती है? इसका दर्शन समाज में हम लोगों को होता ही रहता है। जो व्यक्ति पद के नाते प्राप्त सम्मान को अपना सम्मान बनाने की भूल कर बैठता है, वह बाद में बड़ा दुखी होता है। वह सोचता है कि पहले तो लोग इतना महत्व देते थे, इतना सम्मान देते थे, पर अब तो मिलने पर भी आँखें चुराते हैं। अब इस संदर्भ में आप कल्पना कीजिए, भगवान राम तो उस स्थिति में वन की ओर जा रहे हैं जब उनका राज्य छिन गया है। इसीलिए निषाद राज को सोचना चाहिए था कि हम इनसे दूर ही रहें तो अच्छा है, किंतु सहज स्नेह का अर्थ है कि उस स्नेह में न तो कोई कारण है और न ही अच्छा बुरा अथवा लाभ हानि की कोई गणना है।
पिता ने राज्य न देकर वन दिया है, यह सुनकर भी जिसका स्नेह घटा नहीं अपितु बढ़ा ही है। सचमुच वह निषाद, वह केवट तो धन्य है। निषाद ने जब यह सुना कि तीनों वलकल वस्त्र धारण कर वन की ओर आ रहे हैं तो उसके मनोभावों का वर्णन करते हुए गोस्वामी जी ने लिखा, यह सुधि ग्रह निषाद जब पाई, मुदित लिये प्रिय बंधु बुलाई। गाँव के अपने भाई बंधुओं को बुला लिया, फल फूल ले लिए और प्रभु के पास पहुंचकर थोड़ी दूरी पर फल फूल कंदमूल आदि रखकर प्रभु को बड़े प्रेम से देखने लगा। प्रभु ही बिलोकत अति अनुरागे। उस समय सामाजिक मर्यादा का, वर्ण आदि की सीमा का संकेत सूत्र सामने आया। निषाद राज का जन्म जिस वर्ण में हुआ था, उसके अनुसार वे सोचते हैं कि थोड़ा दूर रहकर ही प्रभु के दर्शन कर सकते हैं। पर गोस्वामी जी लिखते हैं कि भगवान राम उठे, निषाद राज का हाथ उन्होंने पकड़ा और ले जाकर अपने पास बैठा लिया। प्रश्न यह है कि उन्होंने निषाद में क्या देखा? वेद ज्ञान देखा क्या? न वह उच्च वर्ण है, न धर्म और मर्यादा का कोई संदर्भ है उसके पास और न ही कोई विशेषता है। जब गोस्वामी जी ने वही शब्द दिया जो अभी आपके सामने कहा गया, वे कहते हैं, सहज स्नेह विवस रघुराई, पूछूँ कुशल निकट बैठाई। वस्तुतः निषाद का जो स्नेह है, उसके पीछे कोई कल्पना, कामना या कारण नहीं है, कोई आकांक्षा नहीं है, किसी विशेषता को देखकर वह नहीं किया गया है। समाज में बड़ी विडंबना यह होती है कि यदि कोई अछूत है तो हम उसका लाया फल तो ले लेंगे, पर उसे नहीं छुएँगे। लेकिन प्रभु ने कहा कि तुम तो मेरे सखा हो। भगवान राम ने उसे सखा बना लिया। और सचमुच निषाद राज में सहज प्रेम की भावना कितनी प्रबल है, वह दिखाई दी गई। उन्होंने प्रभु से कहा, महाराज, आप कृपा करके मेरे पुर में चलिए। सुनकर आश्चर्य होता है कि वे अपने उस छोटे से गाँव को पुर कहते हैं। वैसे परंपरा तो यह है कि अगर कोई बड़े से बड़ा व्यक्ति भी अपने विशाल नगर या भवन में आने का निमंत्रण देता है तो वह कहता है कि मेरी कुटिया में पधारिए। महल हो तो भी कुटिया ही कहा जाता है। पर विचित्र है कि निषाद कहते हैं, कृपा करई पुर धारई पाऊ, कृपा करके मेरे पुर में पधारिए। तो भाई निषाद गाँव में रहते हैं या पुर में? पुर तो अयोध्या है, यह तो एक गाँव है जहाँ निषाद राज रहते हैं। और रामायण में लिखा भी है, सो जामिनी सिंह रौर गंवाई। प्रयाग के पास का यह गाँव आज भी सिंगरौर के रूप में प्रसिद्ध है। यद्यपि उसमें थोड़ा परिवर्तन करके श्रृंगवेरपुर भी कहा गया, पर वस्तुतः वह पुर न होकर एक गाँव ही है। निषाद राज जिसे पुर कहते हैं, आश्चर्य होता है कोई विनम्रता में महल को कुटिया कहे तो बात समझ में आती है, पर यदि कोई गाँव को पुर की संज्ञा दे दे तो लगता है कि कैसा अद्भुत अभिमान है इसमें। पर उनकी यह भावना बड़ी उदात्त है। कोई अगर निषाद से पूछे कि आप गाँव में रहते हैं कि पुर में, और यदि मानते हैं कि आप गाँव में रहते हैं तो यह क्यों नहीं कहते कि मेरे गाँव में चलिए? यह क्यों कहते हैं कि पुर में चलिए? इस संदर्भ में सुमित्रा अम्बा ने जो अयोध्या की परिभाषा बताई थी, उसका स्मरण आता है। और वह परिभाषा अगर किसी की वाणी में साकार हो रही है तो वे निषाद राज ही हैं। माँ ने कहा था, लक्ष्मण, कहाँ जा रहे हो तुम? वन में जा रहा हूँ। उन्होंने कहा, नहीं नहीं, तुम वन नहीं जा रहे हो, तुम तो अयोध्या जा रहे हो। कैसे? तो उन्होंने कहा, पुत्र, क्या ये जो बड़े बड़े महल हैं, उन्हीं का नाम अयोध्या है? स्वर्ण एवं मड़ियों से जलित यह नगर क्या अयोध्या है? नहीं नहीं, लक्ष्मण अयोध्या की तो बस एक ही परिभाषा है। अवध तहई जहाँ राम निवासु, तहई दिवस जहाँ भानु प्रकाशु। राम जहाँ रहते हैं, वही अयोध्यापुरी है और राम जिसे छोड़कर जा रहे हैं, वह तो खंडहर ही होगा। निषाद राज का मानो संकेत था, महाराज, पहले भले ही गाँव रहा होगा, पर जब प्रभु पधारेंगे तो क्या फिर भी वह गाँव ही रह जाएगा? तब तो वह पुर ही बन जाएगा। इसीलिए मैं उसे पहले से ही पुर माने लेता हूँ। प्रभु ने उनकी ओर देखा, मित्र, तुम्हारे तो बड़े ऊँचे भाव हैं। मित्र मित्र के संकट काल में सहायक होता है। इसीलिए लगता है कि तुम सहायता के लिए व्यग्र दिखाई दे रहे हो। निषाद ने कहा, नहीं प्रभु, मैं तो स्वार्थ से ले जा रहा हूँ। मेरा स्वार्थ यह है कि जैसे मूर्ति तो पत्थर की होती है और पत्थर को कोई सम्मान नहीं देता। वस्तुतः पत्थर पर पैर रखने में भी व्यक्ति को संकोच नहीं होता। पर यदि उसी पत्थर को मूर्ति के रूप में परिणत करके उसमें प्राण प्रतिष्ठा हो जाए तो सब लोग उसकी पूजा करते हैं। इसी प्रकार मैं भी तो पत्थर की तरह समाज में पड़ा हुआ हूँ। मुझे भी कोई महत्व प्राप्त नहीं है। इसीलिए महाराज मैं सोचता हूँ कि आप चलकर मेरा मंदिर बनवा दीजिए। आप जब चलकर निवास करेंगे तो इस जन को मानो स्थापित कर देंगे, प्रतिष्ठित कर देंगे। इसलिए कृपा करई पुर धारई पाहु, थापई जनु सब लोग सिहाऊ। बड़े बड़े देवताओं की स्थापना बहुतों ने की होगी, पर निषाद का मंदिर बना देना तो आपके ही गौरव के अनुकूल है। बड़ों को सम्मान तो सभी देते हैं, पर छोटों को सम्मान तो आपके द्वारा ही प्राप्त होता है। और यह सत्य भी है, क्योंकि भगवान का अवतार ही छोटों को बड़ा बनाने के लिए हुआ है।
सचमुच निषाद के अंदर इतना दिव्य भाव है, इतना ही नहीं, गंगा पार उतारने के बाद निषाद ने कहा, महाराज आपके साथ मैं भी चलूँगा। और उस समय उसने साथ में चलने का जो उद्देश्य बताया, उस तरह की बात कहने में तो महर्षि भरद्वाज तथा महर्षि वाल्मीकि को भी संकोच लग रहा था। भरद्वाज जी से प्रभु ने जब पूछा था कि हम किस मार्ग से जाएं, तो उन्होंने कहा था, सुगम सकल मग तुम कहाँ अहि, तुम्हारे लिए तो सारे मार्ग ठीक हैं, तुम्हें भला मैं क्या बताऊं, किस मार्ग से जाओ। और जब भगवान श्री राम ने महर्षि वाल्मीकि से पूछा कि मैं कहाँ रहूं, तो उन्होंने उलटकर प्रभु से प्रश्न कर दिया कि पूछहूँ मोहि की रहूं कहाँ, मैं पूछत सकुचाव, जह न हो तह देहु कही, तुम ही दिखाओ उठाओ। पर आज जब केवट से प्रभु ने पूछा कि मेरे साथ चलने का आग्रह क्यों है, तो उसने कहा, प्रभु दो समस्याएं हैं। पहली तो यह है कि आप वन में जा रहे हैं तो मार्ग दिखाने वाला चाहिए, मैं आपको मार्ग दिखाऊंगा। नाथ साथ रही पंथ दिखाई। आश्चर्य है कि जिस ईश्वर को मार्ग दिखाने में महर्षि भरद्वाज को संकोच लगा, परंतु उसको कोई संकोच नहीं। अपितु वह तो कहता है कि मैं साथ रहकर मार्ग दिखाऊंगा और करी दिन चार चरण सेवकाई, चार दिन तक आपके चरणों की सेवा करूंगा। उसके पश्चात दूसरा काम यह है कि जही बन जाई रहब रघुराई, पर्ण कुटी मैं कर बिसुहाई। आपको कुटिया बनाना नहीं आता, तो हम तो कुटिया में रहने वाले हैं, इसलिए आप जहाँ रहना चाहेंगे आपके लिए पर्णकुटी बना देंगे। इसके बाद यदि आप चाहेंगे तो और रुक जाऊंगा, और यदि आप कहेंगे तो फिर वापस लौट आऊंगा। यह मानो मर्यादा और धर्म से ऊपर उठकर स्नेह की भाषा है। प्रभु को यह भाषा बहुत प्रिय है। निषाद राज प्रभु के पास तो आते जाते ही रहते थे। निषाद का प्रभु के प्रति जो स्नेह है वह स्नेह सिद्ध स्नेह से भी अलग है। इसमें प्रयत्न नहीं, पुरुषार्थ नहीं, सब मात्र स्नेह ही स्नेह है। क्यों है, इसका कोई उत्तर नहीं। श्री भरत का स्नेह क्या है? यहाँ पर विषय का तो प्रश्न ही नहीं उठता। यद्यपि साधना का संकेत तो उनके जीवन में पग पग पर मिलता है, पर वे साधना से भी ऊपर हैं। वैसे उन्हें सिद्ध मानने में कोई आपत्ति तो नहीं है, पर गोस्वामी जी ने कहा कि श्री भरत न तो विषयी हैं, न साधक हैं और न ही सिद्ध। अपितु उनके लिए तुलसीदास जी कहते हैं कि चित्रकूट के साधक जब श्री भरत जी को देखते हैं तो अनुभव करते हैं कि कैसी अनोखी साधना है इनकी। उनको लगता है कि साधना का जो चरम फल है वह इनमें साकार हो रहा है, पर वस्तुतः उनका जो स्नेह है उसके लिए शब्द दिया गया, निरखी सिद्ध साधक अनुरागे, सहज स्नेह सराहन लागे।
वस्तुतः श्री भरत का प्रभु के प्रति जो स्नेह है, वह किसी साधना का परिणाम नहीं है, वह तो सहज स्नेह है। इस प्रकार मानो श्री भरत तथा श्री निषाद राज दोनों के स्नेह के लिए एक ही शब्द का प्रयोग किया गया। इसे अब इस संदर्भ में देखिए कि नगर में जो होता है, वह सहज कुछ नहीं होता। नगर में तो जो कुछ है वह बनाया हुआ है। सुंदर भवन, गलियाँ, फव्वारे आदि का निर्माण करके सौंदर्य के सृजन का प्रयास किया जाता है। पर वन का सौंदर्य मानवीय कृति, श्रम या प्रयास का परिणाम नहीं है। इसका अभिप्राय है कि सहज प्रेम का स्वरूप सबसे भिन्न है। इसके लिए देवर्षि नारद ने भक्ति सूत्र में कहा कि गुण रहितम कामना रहितम प्रतिक्षण वर्धमानम अविच्छन्नम सूक्ष्मतरम अनुभव रूपम प्रेम स्वरूपम। यह सूत्र श्री भरत और श्री निषाद के प्रेम में पूरा घटित होता है। भगवान राम मर्यादा का पालन करते हुए चित्रकूट की उस भूमि में जाकर निवास करते हैं जो मर्यादा से ऊपर विशुद्ध प्रेम का वन है, सहज स्नेह की भूमि है। कल संकेत दिया गया था कि प्रभु बाग में भी गए, जहाँ उन्होंने श्री सीता जी के सौंदर्य का दर्शन किया, उन्हें अंतःकरण में बसा लिया, पर मर्यादा की रक्षा के लिए एक शब्द मात्र का भी विनिमय नहीं किया। किंतु चित्रकूट का यह जो वन है, वह मर्यादाओं से परे है। धर्म और मर्यादा में जो विधि निषेध है, ऐसा करो, ऐसा ना करो, वे सब चित्रकूट में छूट गए। ऐसे प्रेममय वन चित्रकूट में प्रभु निवास करते हैं। कल आपके सामने पक्षियों की बात कही गई थी। महाराज जनक के बाग में कौन कौन से पक्षी हैं, इसका बड़ा मनोरम वर्णन करते हुए गोस्वामी जी ने कहा कि चातक कोकिल कीर चकोरा, कूजत बिहग नटत कलमोरा। इसमें भी एक मधुर संकेत है। प्रश्न यह है कि भगवान राम को देखकर ये सभी पक्षी प्रसन्न क्यों हो गए? क्योंकि इन सब की पसंद तो अलग अलग है। चातक को श्याम मेघ को देखकर प्रसन्नता होती है, कोकिल को पसंद है बसंत ऋतु। बसंत में जिस समय आम्र वृक्षों में आम के छोटे छोटे फल लगते हैं, उन्हें देखकर कीर को प्रसन्नता होती है। चकोर चंद्रमा का प्रेमी है और शरद ऋतु में चंद्रमा अपनी पूर्ण कला से दिखाई देता है, इसलिए चकोर शरद ऋतु का प्रेमी है। मोर का प्रिय काल तो वर्षा ऋतु का है, पर बड़ी अद्भुत बात है कि श्री राम को देखकर सभी पक्षी प्रसन्न हो गए। यह मानस की एक सांकेतिक भाषा है।
विविध पक्षी मानो भक्ति के भिन्न भिन्न पक्ष हैं। भगवान राम को देखकर वे सब प्रसन्न होते हैं। इसका अर्थ है कि भले ही वे भिन्न भिन्न भक्ति के पक्षधर हों, पर सबके सब भगवान श्री राम में अपनी अपनी भक्ति का साकार रूप देखते हैं। कोई चातक से पूछ दे कि तुम भगवान राम के आगमन पर प्रसन्न होकर अपने स्वर के द्वारा उनका स्वागत कर रहे हो, इसका क्या कारण है? तो जरा विचार कीजिए कि चातक क्या उत्तर देगा। यहाँ पर मेघ भी दिखाई पड़ रहे हैं और चातक भी। चातक कौन है? तो विनय पत्रिका में गोस्वामी जी लक्ष्मण की विस्तार पूर्वक वंदना करते हुए अंत में कहते हैं कि भावते भरत के, आप भरत के बड़े प्रिय हैं और दो दो माताओं का अद्भुत वात्सल्य आपको प्राप्त है। सुमित्रा सीता के दुलारे, आप सुमित्रा अम्बा और श्री किशोरी जी के दुलारे हैं। किसी ने पूछा, और भगवान राम से इनका क्या नाता है? तो तुलसीदास जी कहते हैं, चातक चतुर राम श्याम घन के। भगवान राम श्याम घन हैं और उनका यदि कोई चातक है तो वे लक्ष्मण जी हैं। चातक सभी नदियों का तिरस्कार कर देता है, यहाँ तक कि गंगा का भी। गोस्वामी जी ने दोहावली रामायण में लिखा कि चातक को बहेलिए ने बाण मार दिया और वह गंगा जी में जा गिरा। हमारे यहाँ परंपरा है कि मरते समय मुख में गंगा जल डाला जाता है। पवित्र गंगा के प्रति हमारी यह भावना है। जब चातक गंगा में गिरा तो लगा कि यह बड़ा सौभाग्यशाली है, पर गोस्वामी जी कहते हैं कि गंगा जल में गिरते ही चातक ने सबसे पहला काम यही किया कि होंठ को कस करके बंद कर लिया कि कहीं गंगा जल भीतर न बैठ जाए। बध्योपतिक परयो पुण्य जल, उलटी उठाई चोंच, तुलसी चातक प्रेम पट भरतहु लगी न खोच। मृत्यु के समय भी उसने अपनी निष्ठा में आँच नहीं आने दी। उसने कहा कि मुझे गंगा जल के द्वारा मुक्ति नहीं चाहिए, मैं जब लूँगा तो केवल स्वाति नक्षत्र का ही जल लूँगा। यही चातक वृत्ति है और रामायण में यह लक्ष्मण जी में पूरी तरह से घटित होती है। इसीलिए आप देखेंगे शंकर जी की पूजा भगवान राम करते हैं, श्री भरत जी करते हैं, पर श्री लक्ष्मण जी जब उन्हें स्मरण करते हैं तो कुछ टेढ़े रूप में करते हैं। जब श्री भरत जी सेना लेकर आ रहे हैं और श्री लक्ष्मण जी युद्ध करने के लिए तैयार हैं, उस समय वे कहते हैं कि भरत आ तो रहे हैं युद्ध करने के लिए, पर वे मुझसे क्या युद्ध करेंगे। वे कहते हैं कि आज तो जऊ सहाय कर शंकर आई, तऊ मारऊं रण राम दुहाई। ये शंकर भी भरत का पक्ष लेकर आएँगे तो भी राम की दुहाई देकर कहता हूँ कि उनका वध कर दूँगा। अब शंकर जी को तो चुनौती देने की कोई आवश्यकता थी नहीं।
क्योंकि भगवान शंकर तो वहाँ लड़ने के लिए आए नहीं थे। पर लक्ष्मण जी को पता था कि श्री भरत शंकर जी की नित्य पूजा किया करते हैं। ननिहाल में भी भरत जी भगवान शंकर की पूजा किया करते थे। ऐसा संकेत तो मानस में किया ही गया है। शिव अभिषेक कर ही विधि नाना। लक्ष्मण जी का संकेत है कि पूजा के फलस्वरूप यदि शंकर जी भी आए तो भी मैं नहीं छोड़ूँगा। और जब मेघनाथ से लड़ने चले तब तो और भी कठोर शब्द कह दिया। वे जानते हैं कि रावण और लंका के लोग भी शंकर जी के पुजारी हैं। इसीलिए उन्होंने कहा कि आज मैं मेघनाथ का वध अवश्य ही करूँगा। एक क्या, यदि सौ शंकर भी सहायता करें, जो सत शंकर कर ही सहाई, तदपि हतौ रघुबीर दुहाई। ऐसी चातक वृत्ति है कि श्री राम को छोड़कर अन्य किसी के प्रति कोई निष्ठा नहीं। वनगमन के समय उनसे जब कहा गया कि घर में रहो माता पिता और गुरु की सेवा करो तो उनका एक ही उत्तर था कि गुरु पितु मातु न जानो काहू। मैं तो गुरु को नहीं जानता और न ही माता पिता को जानता हूँ। इस तरह चातक वृत्ति के साकार रूप हैं श्री लक्ष्मण जी। चातक पक्षी को लगा कि एक और मेघ श्याम श्री राम तथा साथ में उनके अनन्य चातक श्री लक्ष्मण, इसीलिए चातक पक्षी ने मानो दोनों का ही स्वागत किया। श्री लक्ष्मण जी की महानतम विशेषता यह है कि वह न तो अपनी कोई धारणा है, न उनमें कोई अभिमान है, न ही उनका कोई संकल्प है। बस प्रभु की सेवा, प्रभु की प्रसन्नता ही उनका व्रत है। इस तरह भगवान राम यदि श्याम मेघ हैं तो श्री लक्ष्मण चातक हैं। पर जब श्री राम, श्री सीता और लक्ष्मण जी वनपथ में जा रहे हैं, उस समय गोस्वामी जी एक बड़ी तात्विक पंक्ति यह लिखते हैं कि सब चित्त वही मति मन चित्त लाई। वन पथ पर जाने वाले इन तीनों पथिकों को देखने वाले मन, बुद्धि और चित्त तीनों के द्वारा देख रहे हैं। यद्यपि यह एक विस्तृत प्रसंग है, पर आइए संक्षेप में कुछ गहराई तक उतरने की चेष्टा करें। संसार के सौंदर्य को हम नेत्र से देखते हैं, जो मन के सहयोग से दिखाई देता है। संसार के सौंदर्य को बुद्धि से देखना सही नहीं है, क्योंकि तब तो सौंदर्य दिखाई ही नहीं देगा। इसी तरह से चित्त की दृष्टि से तो सांसारिक सौंदर्य का कोई अर्थ ही नहीं है। पर भगवान राम, श्री सीता जी और श्री लक्ष्मण जी के सौंदर्य को यदि मन, बुद्धि और चित्त इन तीनों को लगा कर देखें तो अधिक आनंद की अनुभूति होगी। और जब गोस्वामी जी ने तीन दृष्टियों से देखा तो उन्हें तीन रूपों में दिखाई दिए। इस दृश्य का वर्णन करते हुए वे कहते हैं, आगे राम लखन पुनि पाछे, तापस बेस बिराजत काछे, उभय बीच सिय सोहती कैसे, ब्रह्म जीव बिच माया जैसे। बहुरी कहूँ छवि जस मन बसई, जनु मधु मदन मध्य रति लसई। उन्होंने कहा कि ऐसा लग रहा है कि जैसे ब्रह्म और जीव के बीच में माया है। फिर उन्होंने कहा कि जैसे कामदेव और बसंत के बीच साक्षात रति सुशोभित हो रही हैं। उसके पश्चात तीसरी उपमा देते हुए तुलसीदास जी कहते हैं, उपमा बहुरी कहूँ जिय जोही, जनु बुध विधु बिच रोहनि सोही। जैसे चंद्रमा और बुध के बीच में रोहिणी सुशोभित हो रही हो। यदि हम चित्त से देखें तो ये ब्रह्म जीव और माया जैसे हैं, और बुद्धि की दृष्टि से देखें तो चंद्रमा बुध और रोहिणी हैं, और यदि मन की दृष्टि से देखें तो जन मधु मदन मध्य रति लसई। इसमें भगवान राम मानो साक्षात काम है। चित्रकूट में आगे चलकर भगवान राम ने श्री भरत को इसी रूप में दर्शन भी दिया। भगवान राम ने जब वन में जाकर निवास किया तो गोस्वामी जी ने उनका वर्णन तीन रूपों में किया है। पहला वे कहते हैं कि प्रभु चित्रकूट में ऐसी शोभा पा रहे हैं कि जनुबा सब बस अमरपुर सची जयंत समेत। जैसे स्वर्ग में सची और जयंत के साथ इंद्र निवास कर रहा हो, यह स्वर्ग के संदर्भ से है। फिर वे कहते हैं कि चित्रकूट में तीनों ऐसे सो ऐसे रहे हैं मानो भगति ज्ञान वैराग्य जनु सोहत धरे शरीर। और तीसरी बात उन्होंने कही कि सोह मदन मुनि बेस जनु रति ऋतुराज समेत। जैसे कामदेव बसंत और रति के साथ तपस्वी वेश में वन में निवास कर रहा हो। चित्रकूट में प्रभु ने श्री भरत को भक्ति और वैराग्य के साथ ज्ञान के रूप में दर्शन नहीं दिया, अपितु गोस्वामी जी कहते हैं कि निषाद राज ने जब दिखलाया और श्री भरत ने दर्शन किया तो बेदी परमुनि साधु समाजू सिय रहित राजत रघुराजू। श्री सीता जी श्री लक्ष्मण जी सहित बलकल वेशधारी भगवान श्री राम को जब श्री भरत जी ने देखा तो उन्हें ऐसा लगा कि बलकल बसन जटिल तनु श्यामा, जनु मुनि वेश कीन्ह रति कामा। भगवान राम साक्षात काम हैं, श्री किशोरी जी मूर्तिमती रति हैं और श्री लक्ष्मण जी बसंत हैं। पतकर पढ़कर बड़ा आश्चर्य होता है। यदि किसी भोगी व्यक्ति को वे रति और कामदेव के रूप में दिखाई दें तब तो लग सकता है कि जिनके रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति देखी तिन तैसी।
के अनुसार यह ठीक है, पर इतने बड़े वैराग्यवान त्याग परायण श्री भरत ने प्रभु को काम तथा श्री सीता जी एवं लक्ष्मण जी को रति एवं बसंत के रूप में देखा। ऐसा क्यों? पर इसके पीछे प्रभु की बड़ी मधुर भावना है। श्री भरत बार बार यह सोचकर व्याकुल हो रहे हैं कि हमारे रामभद्र को बिना पाद त्राण के वन में कितना कष्ट हो रहा होगा। हमारे छोटे भाई श्री लक्ष्मण एवं श्री सीता जी को कितना कष्ट हो रहा होगा। यह सब हमारी माँ कैकई ने मेरे कारण किया। अंत में मेरे समान अभागा और कौन होगा? भगवान राम ने श्री भरत जी की यह अंतर पीड़ा जान ली, इसीलिए उन्होंने निर्णय लिया कि हम श्री भरत को ज्ञान, वैराग्य और भक्ति के रूप में दर्शन नहीं देंगे, वरन रति, काम और बसंत के रूप में दर्शन देंगे। और इस रूप को दिखाने के बाद मानो प्रभु ने श्री भरत से पूछा, भरत, सुना है तुम्हें बड़ी चिंता है कि मैं बनवासी बनकर बड़ा कष्ट पा रहा हूँ। अब जरा तुम मेरी ओर तो देखो, क्या तुम्हें सचमुच कोई कष्ट का चिन्ह दिखाई दे रहा है? भाई, सत्य तो यह है कि हम तो यहाँ विहार करने के लिए नकली बेस बनाकर आ गए हैं। जनु मुनि बेस कीन्ह रति कामा। क्योंकि यह रस तो अयोध्या में नहीं मिल सकता था। मुझे तो यहाँ रंच मात्र भी कष्ट नहीं है, आनंद ही आनंद है। इसीलिए वे श्री भरत को इस रूप में दर्शन देते हैं। इस रूप में चित्रण करने का एक और भी संकेत है। मनुष्य के भीतर कामना होती ही है, सौंदर्य के प्रति आकर्षण होता ही है। तो ऐसी स्थिति में भौतिक काम के स्थान पर यदि हम भगवान राम को अपने मन में बसा लें, रति के स्थान पर श्री सीता जी को बसा लें और संसार के बसंत के स्थान पर यदि श्री राम और श्री सीता जी की सेवा में निरंतर निरत रहने वाले श्री लक्ष्मण जी के रूप में बसंत के दर्शन करें तो निश्चित ही हम अपने जीवन को धन्यता प्रदान कर सकते हैं। इतना ही नहीं, गोस्वामी जी के इस वर्णन में आप काव्य के दिव्य रस का भी आनंद प्राप्त करेंगे। गाँव की स्त्रियों ने श्री सीता जी से पूछ दिया कि ये दोनों राजकुमार आपके कौन हैं? और जब श्री सीता जी ने परिचय दिया तो उस समय तुलसीदास जी ने दो पक्षियों का नाम ले दिया, एक तो खंजन का और दूसरे कोकिल का। जिस समय श्री सीता जी श्री लक्ष्मण जी का परिचय देने लगी, उस समय गोस्वामी जी ने कहा कि सकुचि सप्रेम बाल मृगनयनी, बोली मधुर पिच बचन पिक बयनी।
कोयल के समान जिनकी वाणी है, वे सीता जी बोली। और जब उन्होंने भगवान श्री रामभद्र का परिचय वाणी से न देकर नेत्र से दिया, उस समय लिखा है, खंजन मंजु तिरी छे नयननी, निजपति कहो तिन्ह ही सिय सयननी। इस प्रकार मानो खंजन मंजू श्री रामचंद्र के संदर्भ में और पिक बयनी लक्ष्मण जी के संदर्भ में श्री सीता जी के लिए प्रयोग किया गया। इसका सूत्र भी वही है। अभी अभी श्री लक्ष्मण जी को बसंत बताया गया और भाई बसंत का परिचय जितने बढ़िया ढंग से कोकिल दे सकती है, कोई और नहीं दे सकता। इसीलिए बसंत का परिचय देते समय मानो वे कोकिल बयनी हैं। और भगवान राम का परिचय देने के लिए खंजन पक्षी की याद क्यों आ गई? क्योंकि गाँव की स्त्रियों ने परिचय पूछते समय एक ही शब्द बार बार दोहराया था कि सरद सरवरी नाथ मुख, सरद सरोरु नैन। शरद ऋतु के चंद्रमा के समान इनका मुख है, शरद ऋतु के कमल के समान इनकी आँखें हैं। इसीलिए गोस्वामी जी ने लिखा, बहुरी बदनु विधु अंचल ढाकी, प्रियतन चितई भोह कर बाकी, खंजन मंजु तिरीछे नयननी। खंजन इसलिए कह दिया क्योंकि अन्य पक्षी तो अलग अलग ऋतु में आते हैं, पर मानस में आप पाएँगे कि यह खंजन पक्षी बस एक ही ऋतु में आता है। और वह कौन सी है? तो गोस्वामी जी कहते हैं, जानी सरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाए। इस प्रकार मानो खंजन बनाकर शरद ऋतु का परिचय दिया गया। भगवान राम जो अद्भुत रस की सृष्टि कर रहे हैं, उसका परिचय तुलसीदास जी पक्षियों के माध्यम से, वनश्री की माध्यम से देते हैं। इसीलिए प्रभु जब चित्रकूट में निवास करते हैं, उस समय भी गोस्वामी जी ने पक्षियों का स्मरण किया है। कल जब हमने पक्षियों की चर्चा की तो बाद में श्रीमती सरला जी बिरला ने कहा कि यहाँ भी वाटिका में पक्षियों का कलरव सुनाई देने लगा। मैंने कहा कि यह तो अच्छी बात है, क्योंकि प्रेम का वन है और उसमें भक्ति की विविध पक्ष हैं। चातक जहाँ पर भगवान राम का स्वागत मेघ के रूप में करता है, जहाँ पर कोयल बसंत के रूप में लक्ष्मण जी का दर्शन कर रही है। कीर से पूछा गया, तुम क्यों स्वागत कर रहे हो? उसने कहा कि इतनी बार राम राम का पाठ पढ़ाया गया, पाठ तो याद हो गया पर राम नहीं दिखाई पड़े, और आज जब वे यहाँ आ गए तो मेरे लिए इससे बढ़कर प्रसन्नता की बात और क्या होगी। चकोर से पूछे जाने पर उसने कहा कि वैसे तो आकाश में चंद्रमा को बार बार देखकर आनंदित होता था, पर बाग में ही जब रामचंद्र उदित हो गए, इससे बढ़कर आनंद की बात और क्या होगी।
मोर भगवान राम को देखकर नाचने लगा। मोर आकाश में मेघ के छा जाने को देखकर नाच उठता है। इस संदर्भ में वृंदावन की लीला में एक बड़ी सुंदर बात आती है। एक खेल खेला जाता था जिसमें श्री कृष्ण कहते थे कि मैं छिप जाऊं और तुम लोग खोजो। उनको लगता था कि जब बड़े बड़े मुनि नहीं खोज पाते तो ये बच्चे भला खोज पाएंगे, पर वे बच्चों की पकड़ में बहुत जल्दी आ जाते थे। बच्चे चारों तरफ ध्यान नहीं देते थे, वे तो बस केवल उसी दिशा में खोज करते थे जिधर मोर बोलने लग जाते थे और कहते थे, देखो ये रहे कृष्ण। पर उन्हें कैसे पता चल जाता था? एक भक्त कवि ने रहस्य बताते हुए लिखा कि नाची अचानक ही परे बिनु पावस बन मोर। न वर्षा है न बादल है, पर फिर भी अचानक ही मोर नाचने गाने लगे। इसलिए लगता है कि जानी परत या दिसी करी नंदित नंद किशोर। कृष्ण के रूप में मेघ उमड़ आया, जानकर ही वे स्वागत कर रहे हैं। श्री रामभद्र का भी स्वागत चातक, कोकिल, कीर, चकोर, मोर आदि सारे पक्षी कर रहे थे। पर जब प्रभु चित्रकूट आते हैं तो वन में रहने वाले जिस एक और पक्षी का गोस्वामी जी ने सबसे पहले नाम लिया वह है नीलकंठ, कलकंठ सुख। नीलकंठ तो धन्य है ही, क्योंकि श्री रामभद्र का भी रंग नील है। आज नीलकंठ ने अपने आप को सौभाग्यशाली माना। नीलकंठ बार बार लकड़ी पर अपनी चोंच चलाया करता है। उसका अभिप्राय था कि मैं शुष्क लकड़ी में चोंच चलाया करता था, पर आज जब रस स्वरूप प्रभु आ गए तो मैं धन्य हो गया। इस तरह पक्षियों के द्वारा स्वागत हो रहा है। ये सभी पक्षी वृक्षों में रहते हैं, इसीलिए केवट ने सबसे अधिक महत्व वृक्षों को दिया। जामुन, पाकरी, रसाल, तमाल और वट के रूप में प्रेम के वन में ये जो पांच वृक्ष पक्षियों के आश्रय हैं, इनकी चर्चा कल करेंगे। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय।